2024 लोकसभा चुनाव के पहले तमाम राजनीतिक दलों की तैयारियाँ चल रही हैं, लेकिन साथ ही साथ में कई बड़े चेहरे हैं राजनीति के जो अपनी अपनी लोकसभा सीटों के लिए और अपने राजनीतिक भविष्य के लिए भी तैयारियाँ कर रहे हैं। इनमें भारतीय जनता पार्टी के सांसद वरुण गांधी का नाम आजकल चर्चा में है। वरुण गांधी भारतीय जनता पार्टी के सांसद जरूर हैं, लेकिन कई मौकों पर अपनी पार्टी के खिलाफ वो बोलते दिखाई देते हैं या उनके बयान पार्टी को असहज कर सकते हैं, ये बात कही जाती है। वो क्या बयान है, वरुण गांधी की क्या राजनीति है, उनके सामने क्या विकल्प दिखाई दे रहे हैं और क्या वो कांग्रेस के साथ जा सकते हैं और कांग्रेस के साथ जाने में उनके और कांग्रेस के समीकरणों पर क्या असर पड़ेगा, जैसी बहुत सी बातें हैं। बातचीत करने के लिए वरिष्ठ पत्रकार सुमित अवस्थी जी मेरे साथ मौजूद है। सुमित जी, आपका स्वागत है। वरुण गांधी की राजनीति बहुत दिलचस्प है। Maneka Gandhi जब BJP के साथ गई थी, संजय गांधी की सीट पर राजीव गांधी को लड़ाया गया, नाराज हो गई अपने परिवार से, उनकी राजनीति अलग हो गई। बड़ी लंबी कहानी है, हमने बहुत डिटेल्ड रिपोर्ट इस पर आपको दिखाई है। उस समय महज 24 साल के थे वरुण गांधी जब BJP के साथ, 2004 की बात है जब Maneka Gandhi का जुड़ाव हुआ था और सांसद बने वरुण गांधी उस समय, तो बहुत सबसे छोटी उम्र के सांसद उस समय पर बने थे। राजनीति में उस समय निर्णय लेने वाला स्थिति उनकी शायद नहीं रही होगी, लेकिन आज अब दौर बदल गया, इतना लंबा समय, करीब 20 साल का समय बीत चुका है उसको, और फिर फायर ब्रांड नेता बने वरुण गांधी। तो आपको लगता है कि वरुण गांधी जो हैं उनके लिए एक समय आ गया है कि वो डिसीजन लें, या फिर आप क्योंकि राजनीति को बहुत करीब से समझते हैं सुमित जी, ऐसी कई केस स्टडीज आपने देखी होंगी जब अपनी पार्टी को भी इशारे इशारे में डराया जाता है या असहज किया जाता है। वरुण गांधी चाह क्या रहे हैं कि उनको BJP ही टिकट दे दे अव्वल तो सबसे पहली चीज, या फिर अगर नहीं दे रही है तो स्पष्ट कर दे, फिर हम अपना रास्ता आगे देखें।
तो वरुण गांधी की जहाँ तक बात है प्रवीण, मैं दो चीज़ें स्पष्ट कर दूं। पहली बात तो यह है कि Varun Gandhi he just testing the waters. मुझे ऐसा लगता है कि वरुण गांधी को इस बात का आभास हो गया है कि BJP उनको रिपीट नहीं करने वाली है, वरना कोई ऐसे खतरा मोल लेता है। सरेआम अपनी सरकार की नीतियों के खिलाफ बोलना, अपने स्वास्थ्य मंत्री को चिट्ठी लिखना, ये तमाम चीज़ें इशारा कर रही हैं कि वरुण गांधी को इस बात का आभास है कि भारतीय जनता पार्टी का जो टॉप लीडरशिप है वो शायद उनको दोबारा सुल्तानपुर में टिकट नहीं देगा, वो BJP से चुनाव नहीं लड़ पाएंगे। तो उनको इस बात की भी इंडिकेशंस मिले होंगे BJP के विरोधियों की तरफ से कि आप उनके खिलाफ मोर्चा खोल के रखो, यानी एक नए यशवंत सिन्हा बन जाओ, जैसे कि यशवंत सिन्हा कर रहे थे BJP में रहते हुए BJP को क्रिटिसाइज करना, शत्रुघ्न सिन्हा कर रहे थे, आप बन जाओ, हम पीछे आपके खड़े हैं।
शत्रुघ्न सिन्हा का भी यही मसला रहा
तो ये दोनों बातें हो सकती है कि वहां से आभास हो गया है और यहाँ से लोगों ने चाबी भर दी है कि हम आपके पीछे हैं। पर मेरा ये कहना है कि ये ऐसे राजनीति नहीं होती है। वरुण गांधी को वाकई में अगर नरेंद्र मोदी या उनकी सरकार की नीतियों से दिक्कत है तो भाई एक साल का वक्त रह गया है ना, आप इस्तीफा दो, आ जाओ सामने, BJP को छोड़ दो और कहो कि मैं मोदी के खिलाफ खड़ा होने को तैयार हूं, मैं BJP की कैंपेन की हवा निकाल दूंगा।
आप जिस पार्टी में हैं, अगर आप उसकी नीतियों से सहमत नहीं हैं तो फिर आप क्यों उस पार्टी में हैं? मेरा पहला सवाल। दूसरा सवाल, मैं ये क्यों ना मानूं कि आप ये ब्लैकमेल पॉलिटिक्स कर रहे हैं? जैसे कि आपने पहला सवाल पूछा कि वो ये एश्योरेंस चाहते हैं कि उनको टिकट चाहिए, मैं ये क्यों ना मानूं कि ये ब्लैकमेल कर कर BJP की लीडरशिप को कह रहे हैं कि भाई मुझे ये कह दो कि हम तुमको सुल्तानपुर से लड़ाएंगे तो मैं बोलना बंद कर दूंगा। ये तो गलत तरीका है, ये ऐसे राजनीति नहीं होती है। वो फायर ब्रांड नेता हैं, वो अपनी पुरजोर तरीके से बात कहने के लिए जाने जाते हैं, कई बार कंट्रोवर्सी में रह चुके हैं।
अच्छा सुमित जी, एक थोड़ा सा इंटरप्ट करके कह रहा हूँ, क्या आपको लगता है कि वरुण की जो स्थिति बनी हुई है उसमें इसके अलावा कोई चारा रह जाता है? वो थे फायर ब्रांड नेता, है नहीं थे मतलब BJP की तरफ से थे जब वो हिंदुत्व की बात किया करते थे, वो महासचिव थे, वो बंगाल के प्रभारी थे, ऐसी बड़ी बड़ी जिम्मेदारी, और आज वो, हाँ वो मुख्य मतलब दावेदार भी थे, लेकिन अब क्या?
थे थे <laughs> वो मुख्यमंत्री बनना चाह रहे थे। <laughs>
तो अब ऐसी स्थिति में वो क्या करें? बहुत समय से हाशिए पर हैं, इसके अलावा वो क्या कर सकते हैं? मतलब क्या उनके पास इसके अलावा कोई चारा नहीं बचा कुल मिलाकर?
देखिए,
मैं
Varun Gandhi शायद समझ गए हैं प्रवीण, you answered yourself. मैं आप ही की बात से कह रहा हूं कि योगी आदित्यनाथ, जिनकी उम्र महज 50 साल है, वो BJP के सबसे बड़े नेता उत्तर प्रदेश में बन गए। ऐसे में उनके सामने अपने आप को खड़ा नहीं कर सकते। आप कंटेम्प्रेरी पॉलिटिशियन हैं, आप नेक्स्ट जनरेशन के पॉलिटिशियन नहीं हैं। आप योगी के सामने पाँच सात साल ही छोटे होंगे, तो ये नहीं हो सकता कि वो भी मुख्यमंत्री बने, मैं भी मुख्यमंत्री बनूं। BJP के अपने पास बहुत सारे नेता हैं। केशव मौर्य जो कि डिप्टी सीएम है, वो खुद सीएम बनने के एस्पिरेंट है। उनकी और योगी जी के बीच तमाम खींचतान चलती रहती है, बहुत सी खबरें हम मीडिया में पढ़ते रहते हैं। ऐसे में आप तीसरा पिलर बन जाएंगे, ये लगता नहीं। और BJP के टॉप लीडरशिप, केंद्रीय लीडरशिप ने भी ये मैसेज वरुण गांधी तक बहुत स्पष्ट कर दिया है कि भाई तुम्हारी वो जगह नहीं है, या तो तुमको डिसिप्लिन सोल्जर बन के रहना पड़ेगा। भाई उनको आपने जनरल सेक्रेटरी बनाया था, आप पश्चिम बंगाल जैसे बड़े राज्य के एक वक्त में प्रभारी रहे, ऐसे में आप वो सब छोड़ के आज आप नेपथ्य में हैं। और मैं ये क्यों ना मानूं प्रवीण, उनकी किताब आ जाई है, अखबारों में विज्ञापन छपा, उनकी किताब रिलीज हो रही है, ये सब किताब बेचने का भी तो प्रोपेगेंडा हो सकता है। जैसे फिल्म स्टार अपनी फिल्म रिलीज होने के आसपास कंट्रोवर्सी में आ जाते हैं, ज़बरदस्ती सोशल मीडिया पे छाए रहते हैं। तो वरुण गांधी की ये जो तमाम चीज़ें हैं, इस तरह के बयान देना, इस तरह के ट्वीट करना, इस तरह का फेसबुक पोस्ट लिखना, वो क्यों ना माना जाए कि अपनी किताब बेचने का भी एक तरीका है। वो किताब लिखने के माहिर हैं, किताब कई सारी किताबें लिख चुके हैं,
जी हाँ, वो ऑथर अपना प्रोफाइल में उन्होंने अपना परिचय भी ऑथर ही लिख रखा है।
लिखते भी हैं,
लेकिन सुमित जी ये बताइए कि वरुण गांधी, ये तो एक बात हुई कि आप प्रोपेगेंडा है, आप चर्चा में बने हुए हैं, आपकी किताब है, ये सारी चीज़ें अपनी जगह हैं, बट अल्टीमेटली पीलीभीत, सुल्तानपुर, ये दो ऐसी जगह हैं जहां पर Maneka Gandhi और वरुण गांधी की अच्छी खासी पकड़ रही है उत्तर प्रदेश के इन दोनों, और इसीलिए दोनों अल्टरनेट लड़ते भी रहे हैं।
हम्म।
आज भी ऐसा माना जाता है कि यहाँ पर कार्यकर्ता जो है इनके साथ में जुड़ा हुआ है। क्या BJP भी रिस्क लेना चाहेगी कि इनमें से किसी एक सीट पर उसको झटका लगे?
मतलब रिस्क लेना चाहिए, मतलब चेंज करना चाहिए।
क्या आपको लग, ये इनको नेपथ्य में रखा गया, इनकी नाराजगी सामने आ रही है, जाहिर हो रही है, उसके बाद क्या कोई अनुशासनात्मक कार्यवाही होते हुए इनको टिकट ना दिया जाए, या जिस बात की आशंका जताई जा रही है इनको टिकट ना देना रिस्क है BJP के लिए, क्या ऐसा माना जाए?
देखिए, बिल्कुल ऐसा हो सकता है, ऐसा नहीं मानना चाहिए। जब नरेंद्र मोदी के नाम पे चुनाव लड़ा लड़ा जाता है, लोकसभा का चुनाव तो हमेशा मोदी के नाम पे लड़ता है। BJP तो विधानसभा के चुनाव में मोदी को आगे करके लड़ती है और मोदी की जीत, मोदी की मोदी की पॉपुलैरिटी से BJP की हार या जीत तय होती है। ऐसे में ये मान के चलना कि वरुण गांधी अगर नहीं होंगे तो BJP वो सीट हार जाएगी, ये कहना जल्दबाजी होगी। BJP के पास ये एक चीज़ आपको ध्यान रखना चाहिए प्रवीण, कि नरेंद्र मोदी के नाम पर ही BJP ने चौदह का चुनाव जीता, उन्नीस का चुनाव जीता, सत्रह का यूपी में विधानसभा जीता और बाईस में विधानसभा जीता। वो नरेंद्र मोदी और योगी का जो कॉम्बिनेशन यूपी के लोगों को मिल गया है, जिसमें एक हार्ड टास्क मास्टर है, जिसमें एक हिंदुत्ववादी चेहरा है, जिसमें मंदिर बन रहा है, और जिस पार्टी को 300 सवा तीन सौ सीटें आ रही हूं, वो एक या दो सीट अगर मान लीजिए रिस्क है, आपकी बात मैं मान भी लूं, और वो हार भी जाए तो क्या फर्क पड़ता है। मैं कह रहा हूं कि वरुण गांधी के पास बेहतरीन मौका था। सुल्तानपुर के इलाके से लखा हुआ लखीमपुर खीरी का इलाका है, जहां पर अजय मिश्रा टेनी के बेटे वाला वो कांड हुआ किसान आंदोलन के दौरान।
कौन? हम्म, हम्म,
आज वो किसान आंदोलन पर तमाम चिट्ठियां लिखते हैं, सरकार की नीतियों की आलोचना करते हैं, तो क्यों नहीं उन्होंने इस्तीफा दे दिया? अजय मिश्रा टेनी के खिलाफ पार्टी कार्रवाई नहीं कर रही है, ये कहते हुए BJP से अलग हो जाते, तब तो वो शांत रहे, तब उन्होंने कुछ नहीं किया। तो मैं ये कह रहा हूं कि भाई वरुण गांधी कितने दूध के धुले हैं, हमको उस पर भी सोचना चाहिए।
अब एक अंतिम सवाल आपसे करना चाहूँगा, विकल्प की बात करें तो एक विकल्प ये भी समझ में आ रहा है, बहुत चर्चा चली कि Samajwadi Party से उनकी नज़दीकियां चल रही हैं, Akhilesh Yadav के साथ में वो जा सकते हैं। वरुण गांधी को लेकर Rahul Gandhi से सवाल पूछे जा रहे हैं हर प्रेस कॉन्फ्रेंस में, और देखिए सवाल को वो अटेम्प्ट कर रहे हैं, ना तो सवाल बेवजह पूछे जाते हैं, ना किसी सवाल को Rahul Gandhi जैसा नेता यूं ही अटेम्प्ट करता है। तो वरुण गांधी को लेकर वो बिल्कुल नहीं सोच रहे, ये कहना भी ठीक है। सवाल के जवाब में हालांकि Rahul Gandhi ये कहते हैं कि मैं दिल खोल के सबका स्वागत करूंगा, वो तो भाई हैं, लेकिन उनकी विचारधारा बिल्कुल अलग है। इस विचारधारा के लिए तो मैं विचारधारा पे नहीं जाऊंगा, सर कटा दूंगा अपना, इतने तक बात बोलते हैं। तो विचारधारा नहीं है तो क्या ये ले सकते हैं? और अखिलेश Akhilesh Yadav, Rahul Gandhi या कोई और विकल्प वरुण गांधी के लिए क्या अभी स्थितियां BJP से अलग हटकर दिखाई पड़ती हैं?
देखिए, वरुण गांधी का कांग्रेस पार्टी में आना ये मुश्किल काम है। ये जानते हुए मैं कह रहा हूं कि प्रियंका गांधी के साथ हम सबने ऐसी तमाम खबरें पढ़ी हैं कि वरुण के अच्छे संबंध हैं, वो अपनी बहन के साथ संपर्क में रहते हैं, भले ही ताई जी के साथ, सोनिया जी के साथ ना रहते हों या अपने बड़े भाई Rahul Gandhi के साथ ना रहते हों, उतनी अच्छी केमिस्ट्री ना हो, पर यह सुनने में आया है जो कांग्रेस बीट के लोग हैं कि प्रियंका के साथ वरुण की केमिस्ट्री ठीक ठाक है, कम से कम एक कम्युनिकेशन का दरवाज़ा खुला हुआ है। पर यह भी हम सब जानते हैं कि Maneka Gandhi जो कि वरुण की माँ है, Maneka Gandhi और सोनिया गांधी जो कि देवरानी जेठानी है, उनके बीच कितनी हद तक खींचतान परिवार के अंदर हुई और कैसे Maneka Gandhi ने परिवार को सरेआम गालियां दी, इंदिरा गांधी को कोसा और परिवार से बाहर चली गई और फिर चली ना चली गई, BJP के पाले में जाके बैठ गई, BJP की मंत्री बनी गई, सांसद बनी रही। ऐसे में वरुण गांधी का कांग्रेस पार्टी में सीधे आ जाना मुझे थोड़ा दूर की कौड़ी दिखता है। मुझे जो लगता है, अगर वरुण गांधी को BJP टिकट नहीं दे रही है या अगर वरुण गांधी BJP छोड़ रहे हैं तो वरुण गांधी इंडिपेंडेंटली सुल्तानपुर की सीट पर चुनाव लड़ सकते हैं। ये हो सकता है कि Akhilesh Yadav और कांग्रेस पार्टी उनके सामने कैंडिडेट ना दे और सुल्तानपुर में जो इलाका है वहाँ पे कांग्रेस का भी अपना वोट बैंक है, वहाँ पर आ, Samajwadi Party का भी यूपी में पकड़ है। अगर ये दोनों पार्टियों के कार्यकर्ता मिलकर वरुण के साथ काम करें तो शायद वरुण एक फॉर्मिडेबल कॉम्बिनेशन के एक फाइट देते हुए दिखाई दे BJP के उम्मीदवार को। पर ये सब चीज़ें मैं कह रहा हूँ ना, हवाई अभी किले हैं, कितना सच बैठेंगे मुझे।
कयास हैं ये सारे, कयास लगाए जा सकते।
हाँ, पहले तो सबसे पहला स्टेप यही है कि वरुण गांधी तो बाहर निकले या निकाले जाएं, उसके बाद आगे की चीज़ें होंगी।
मुझे तो ऐसा लगता है सुमित जी, आपने बिल्कुल सही कहा कि वो चाहे टेनी वाला मसला हो, लखीमपुर खीरी का कांड हो, अगर वरुण गांधी बहुत सीरियस होते BJP को छोड़ने को लेकर तो उन्होंने कदम खुद उठाया होता। शत्रुघ्न सिन्हा और यशवंत सिन्हा ऐसे उदाहरण भी हैं और BJP कभी छेड़ती नहीं है ऐसे नेताओं। आप खुद ही ले लीजिए अपना डिसीजन, और हम तो जिस तरीके से चल रहे हैं वैसे ही चलेंगे, आपको कोई पद नहीं देंगे।
BJP की स्ट्रेटजी है बहुत स्मार्टली।
ये, ये
वो देखिए, उन्होंने किसी पे कोई कार्रवाई, सत्यपाल मलिक गवर्नर हैं, लगातार पार्टी की लीडरशिप के खिलाफ बोल रहे हैं, पता नहीं क्या अनबन उनकी किसान आंदोलन को लेकर हो गए, शहीद बनना चाहते हैं।
हाँ हाँ।
BJP के लोगों ने उनको इग्नोर करके छोड़ा हुआ है कि इनका टेन्योर पूरा होगा, अपने आप रिटायर हो जाएंगे, जैसे कि बाकी लोगों का हुआ। तो ये वरुण गांधी के साथ भी हो सकता है कि आपको बोलने देंगे, बोलना कितना बोलोगे, नक्कार खाने में तूती वाली जो कहावत है वही स्थिति है कि आप अकेले चिल्लाते रहो, बोलते रहो, क्योंकि जैसे ही आप एंगेज करोगे उनके, उनको आप रेसिप्रोकेट करोगे, जवाब दोगे, तो आप उनके साथ एंगेजमेंट में चले गए।
हम्म हम्म।
जैसे आप एंगेजमेंट में गए तो फिर पचास बातें खुलेंगी, वो पचास इंटरनल चीज़ें बोल सकते हैं। तो BJP की लीडरशिप कुछ बोलेगी नहीं, मौका आने पर उनको टिकट नहीं दिया जाएगा और वो टिकट पाने के लिए वो बीजे, BJP के जो विरोधी हैं, चाहे वो अखिलेश हों चाहे वो कांग्रेस हो, उनके पास एक बड़ा हथियार होंगे नरेंद्र मोदी के खिलाफ देश भर में कैंपेन करने के लिए, और वो निर्दलीय उम्मीदवार चुनाव लड़ सकते हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका सुमित जी। आपकी राय क्या है, वरुण गांधी क्या कर सकते हैं या वरुण गांधी को लेकर आपके जहन में क्या चल रहा है? क्योंकि बहुत सारी खबरें आप देखते हैं, मैं आपके कमेंट्स भी पढ़ता हूं कि आप कोई कहता है, और आप में से बहुत सारे लोग होते हैं जो अलग अलग राजनीतिक दलों के समर्थक होते हैं, तो निश्चित तौर पर कांग्रेस को लेकर वरुण गांधी के अंदर कार्यकर्ताओं में बड़ा उत्साह है। कांग्रेस के कार्यकर्ता उत्तर प्रदेश में खासतौर पर यह चाहते हैं कि वरुण गांधी कांग्रेस के साथ आएंगे तो कांग्रेस मजबूत होगी। लेकिन आपकी राय क्या है, वरुण गांधी के लिए क्या फैसला सही हो सकता है, उस पर आप अपनी राय ज़रूर रखें। दर्शकों का भी बहुत बहुत धन्यवाद, लगातार बने रहे।
डाउनलोड करें Amar Ujala ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।